So hello everyone, this is Priyanshu, सभी का स्वागत करता हूँ फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow। तो जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि आपका कल रिजल्ट आ चुका है NEET PG 2023 all India counselling 50% का। उसी को देखते हुए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा कि क्या इस बार पॉजिटिव शिफ्ट रहा है आपका या नेगेटिव शिफ्ट रहा है Branch-Wise। हम 2021, 22 और 23 जो अभी का राउंड वन है उसका कंपैरिजन करेंगे कि क्या डिफरेंस आपको देखने को मिला है COUNSELING में, और आपको पता चलता हुआ दिखाई देगा कि कैसा क्या सिनेरियो अब आगे वाली COUNSELING में होने वाला है। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो कोई भी हमारे चैनल पर नया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी informative videos updates regarding NEET PG 2023 आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे। साथ ही साथ अगर आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, जाके आप चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी फर्दर इन्फॉर्मेशन होती हैं, पीडीएफ्स होती हैं, वो सारी चीज़ें आपको हमारे चैनल पे मिलेंगी। एक चैनल पे सारी, चाहे वो फीस स्ट्रक्चर हो या कोई भी कॉलेज स्टेट का नोटिफिकेशन हो, वो सारी चीज़ें आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगी। तो जाके आप वो देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। बाकी मैं बात करना चाहूँगा उन कैंडिडेट्स का जिनका स्कोर काफ़ी कम है, या जस्ट क्वालिफाई है या क्वालिफाई होने से कुछ नंबर से रह गए हैं, तो अभी भी उनके पास ऑप्शंस अवेलेबल है। अगर उनके पास बजट का इशू नहीं है तो उनको टॉप मेडिकल ब्रांचेस भी मिल सकती हैं, और अगर थोड़ा बहुत बजट का इशू है बट ईजिली आप कर सकते हैं तो भी आपको अच्छी ब्रांच ऑप्ट होते हुए दिखाई देगी, क्लिनिकल ब्रांचेस। तो वो अगर एडमिशन के लिए आप देख रहे हैं तो हमारे दिए गए WhatsApp नंबर पे हमसे WhatsApp कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, हमारे काउंसलर से टच में रह सकते हैं और आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करी जाएगी कैसे क्या आपको गो थ्रू करना है, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कौन कौन से कॉलेजेस में आपके पास चांसेस अवेलेबल होती है जहां पर आपको इजीली ब्रांच ऑप्ट होते दिखाई देगी, जो भी आपकी पर्टिकुलर ब्रांच है, जो भी आपकी डिजायर्ड ब्रांच है जो आपको लेनी है, कौन सा स्टेट रहेगा, सारी चीज़ें हमारे काउंसलर आपको बताएंगे और कैसे क्या प्रोसीड करना है, जो मेन चीज़ है वो आपको बताई जाएगी हमारे काउंसलर द्वारा। तो ये अगर आप चाहते हैं तो WhatsApp पे हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, हमारी हेल्प आप ले सकते हैं। बाकी हमारा जो मेन टॉपिक है हम उस पर कंटिन्यू करते हैं, जो मैंने बताया कि हम कंपैरिजन करने वाले हैं last three years, last two years के cutoff से, ऑल इंडिया cutoff के, उससे कंपैरिजन करेंगे इस साल की cutoff जो आपकी आई हुई है Branch-Wise। सबसे पहले जो हमारी ब्रांच आती है वो हमारी डर्मेटोलॉजी आती है। 2021 की बात करते हैं तो ऑल इंडिया 2281 रैंक पे ये क्लोज हुई थी राउंड वन में। देन हम 2022 की बात करते हैं तो 2572 पे क्लोज हुई थी। राउंड वन की बात करते हैं 2003 में, ट्वेंटी थ्री में तो 3770 पे क्लोज हुई। कहीं ना कहीं आपको डिफरेंस 1000 के अराउंड का आपको डिफरेंस देखने को मिला है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। वहीं पर हमारी नेक्स्ट जो ब्रांच आती है वो है हमारी जनरल मेडिसिन।
2021 की अगर बात करते हैं तो 3592 पे ये क्लोज हुई थी। देन हमारी 22 की बात करते हैं तो 3740 पे क्लोज हुई थी, अराउंड 200 के रैंक का डिफरेंस आपको देखने को मिला था लास्ट ईयर। देन अगर इस साल की बात करते हैं तो 420552 पे आपकी ये क्लोज होते हुए दिखाई दे रही है। अराउंड 700 रैंक का डिफरेंस आपको देखने को मिला है इस पर्टिकुलर ब्रांच में भी। देन हमारी नेक्स्ट जो ब्रांच आती है वो है हमारी ओबगाइनी। 21 की अगर बात करते हैं तो 7159 पे क्लोज हुई थी। 22 की बात करते हैं तो 8556 पे क्लोज हुई थी। इस साल की अगर बात करें तो 8698 पे ही क्लोज हुई है। ज़्यादा डिफरेंसेस आपको देखने को नहीं मिला इस ब्रांच में। देन हमारी नेक्स्ट ब्रांच आती है वो हमारी रेडियो आती है। 21 की अगर बात करते हैं 2777 पे क्लोज हुई थी रैंक। 22 की बात करते हैं 2104 पे क्लोज हुई थी और अगर इस साल की बात करते हैं तो 1872 पे क्लोज हुई है। इसमें कहीं ना कहीं आपको थोड़ा नेगेटिव शिफ्ट देखने को मिला है as compare to other branches. Then हमारी नेक्स्ट जो ब्रांच आती है वो हमारी पीडिया आती है। 21 की अगर बात करते हैं तो 5232 पे क्लोज हुई थी। 22 की बात करते हैं तो 5592 पे क्लोज हुई थी और अगर इस साल की बात करते हैं तो 7201 पे क्लोज हुई है, जो कि काफ़ी अच्छा शिफ्ट आपको देखने को मिला है। अराउंड डेढ़ हज़ार रैंक का वन वन थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड का आपको डिफरेंस देखने को मिला है इस पर्टिकुलर ब्रांच में। नेक्स्ट अगर जो हमारी ब्रांच आती है वो हमारी टीवी चेस्ट आती है। टीवी चेस्ट की अगर बात करते हैं ट्वेंटी वन में five thousand nine hundred ninety eight पे क्लोज हुई थी। ट्वेंटी टू की बात करते हैं तो six thousand four hundred eighty eight पे क्लोज हुई थी। देन हम इस साल की अगर बात करते हैं तो nine thousand seven hundred thirty six पे ये ब्रांच क्लोज हुई है। अराउंड थ्री थाउजेंड का आपको रैंक में डिफरेंस देखने को मिला, जो कि काफ़ी अच्छा पॉजिटिव शिफ्ट जिसमें पर्टिकुलर ब्रांच में देखने को आपको मिल रहा है। ईएनटी की अगर बात करते हैं तो 21 में आपकी 13,066 पे क्लोज हुई थी। 22 की अगर बात करें तो 13,618 पे क्लोज हुई थी और अगर इस साल की बात करते हैं तो 16,515 पे क्लोज हुई है। अराउंड 3000 का आपको डिफरेंस देखने को मिला इस पर्टिकुलर ब्रांच में भी, जो कि काफ़ी अच्छा पॉजिटिव शिफ्ट आपको देखने को मिला है। सर्जरी की अगर बात करते हैं तो 2021 में आपकी 7801 पे क्लोज हुई थी रैंक, ऑल इंडिया रैंक पे। 22 की अगर बात करते हैं तो 9202 पे क्लोज हुई थी। इस साल की अगर बात करते हैं तो 11033 पे ये क्लोज हुई है। कहीं ना कहीं आपको 2000 रैंक का डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है सर्जरी जैसी ब्रांच में। ऑर्थो की अगर बात करते हैं तो 21 की बात करते हैं 6813 पे क्लोज हुई थी। 22 की बात करते हैं तो 7572 पे क्लोज हुई थी और इस साल की बात करते हैं तो पे क्लोज हुई है। इसमें भी अराउंड ढाई हज़ार का आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है ऑर्थो जैसी ब्रांच में, जो कि काफ़ी अच्छा पॉजिटिव शिफ्ट देखने को मिला है। ऑप्थल की बात करते हैं तो 10,746 आपकी 2021 में क्लोज हुई थी। 22 की अगर बात करते हैं तो 12,922 पे क्लोज हुई है। देन हम लास्ट ईयर की अगर सॉरी इस साल की अगर बात करते हैं तो 16,738 पे ये पर्टिकुलर ब्रांच आपकी ऑप्ट हुई है। समझ लीजिए 4000 के अराउंड का आपको डिफरेंस इस पर्टिकुलर ब्रांच में देखा गया है। साइकेट्री की बात करते हैं तो 21 में आपका ten thousand three hundred sorry ten thousand three hundred thirty four पे क्लोज हुई थी। इस साल लास्ट ईयर की बात करते हैं तो 12,189 पे क्लोज हुई थी और अगर इस साल की हम बात करते हैं तो 15,782 पे ये पर्टिकुलर ब्रांच ऑप्ट होते हुए दिखाई दे रही है। Around three sorry around three thousand plus का आपको डिफरेंस इस पर्टिकुलर ब्रांच में भी देखने को आपको मिल रहा है। पैथोलॉजी की अगर बात करते हैं तो 22,885 21 में आपको ऑप्ट होते हुए दिखाई दी थी ब्रांच। लास्ट ईयर की बात करते हैं 28,242 पे आपको ब्रांच ऑप्ट होते हुए दिखाई दी थी। इस साल की अगर बात करते हैं तो 37,717 पे ये पर्टिकुलर ब्रांच आपको ऑप्ट हुई है। देन हमारा last but not least anaesthesia की अगर हम बात करते हैं तो 21 में 15,357 पे ऑप्ट हुई थी, 22 में 16,939 पे ऑप्ट हुई थी और अगर इस साल की बात करते हैं तो 20,806 आपको ऑप्ट होते हुए लास्ट ब्रांच दिखाई दे रही है एनेस्थीसिया। अगर मैं ओवरऑल की बात करता हूँ तो सब में आपको पॉजिटिव शिफ्ट देखने को मिला है। कुछ ब्रांचेस में बहुत ज़्यादा शिफ्ट आपको देखने को मिला लाइक 3000, 4000, बट कुछ ब्रांचेस ऐसी हैं जिसमें ज़्यादा आपको शिफ्ट देखने को नहीं मिला, जैसे कि आपकी उपगाइनी हो गई, जैसे कि आपकी रेडियो हो गई। इन सब पर्टिकुलर ब्रांचेस में ज़्यादा आपको डिफरेंसेस देखने को नहीं मिला लास्ट ईयर की अगर कंपैरिजन की बात करते हैं तो। तो ये आपका मैंने डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन बता दी है आपकी cutoff के रिगार्डिंग, जो आपकी कंपैरिजन किया है मैंने 21, 22 एंड 23 इस साल की cutoff का। बाकी अभी ये मैंने MD MS के ऊपर बनाई है, इसके अलावा बाकी DNB और NB डिप्लोमा की भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। होप करता हूँ आज नहीं तो कल तक आपको वो सारा डाटा भी प्रोवाइड कर दूंगा आपको लास्ट ईयर और इस साल का कंपेरिजन पे। होप करता हूँ वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।